हाय दोस्तों, मैं मंगला प्रसाद निषाद आपका हमारे YouTube channel M P N online study पर स्वागत है। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे एग्जाम से संबंधित सभी जानकारी। जी हाँ, जितने भी छात्रों के कमेंट आ रहे हैं, सर ये बताइए वो बताइए, तो हम इस वीडियो में परीक्षा से संबंधित सभी जानकारी के बारे में उल्लेख करेंगे। हालांकि अगर फर्स्ट ईयर के हों तो फर्स्ट ईयर के छात्रों के लिए मैं वीडियो बना दिया हूं, उनके बारे में जो जानकारी है उसको मैंने शेयर कर रखा है, आप वीडियो में जाके देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों। इसमें हम बात करेंगे सेमेस्टर में एग्ज़ाम के बारे में, और सेमेस्टर का बैक एग्ज़ाम कैसे होगा, ऑनलाइन होगी परीक्षा या ऑफलाइन होगी, और एनुअल में भी दोस्तों जो सेकेंड ईयर की परीक्षा कराई जा रही है इसमें हम बता दें दोस्तों आप लोगों की जो परीक्षा है बारह बारह फेज तक आ चुकी है। बारह फेज में दोस्तों उन लोगों की परीक्षा जो है कराई जा रही है जिन लोगों का छूट गया था, तो इसके बारे में थोड़ा हम टिप्पणी करेंगे अभी आखिरी में। तो पहले हम जान लेते हैं कि सेमेस्टर में एग्ज़ाम जो है वो किस प्रकार से कराया जाएगा, कैसे कराया जाएगा। तो दोस्तों सेमेस्टर वाले छात्र बहुत ही ज़्यादा परेशान हैं कि उनका परीक्षा कराया जाएगा कि नहीं कराया जाएगा, किस प्रकार से कराया जाएगा, उनके बारे में सबसे पहले हम क्लियर कर दें। तो दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सेमेस्टर वालों के लिए एक बहुत ही बड़ी सूचना है कि उन लोगों का जो एग्ज़ाम का जो है पेमेंट लिंक आएगी, जिस दिन उन लोगों का पेमेंट लिंक भरना होगा, पैसा जो है एग्ज़ाम का भरना होगा, तो उन लोगों का जो समय रहेगा दोस्तों बहुत ही कम समय रहेगा और बहुत ही कम समय में उन लोगों को अपना पेमेंट जो है भरना पड़ेगा। और इस बार अगर पेमेंट भरने में फिर से देरी की है तो फिर ये जो है उनका पेपर इस बार नहीं कराया जाएगा और आगे कराया जाएगा। तो जब पेमेंट की लिस्ट आएगी दोस्तों हम आपको तुरंत सूचित कर देंगे ताकि आप लोग तुरंत अपना पेमेंट भर सकें। तो चैनल पे आप हमारे बने रहें नई अपडेट के लिए, जैसे ही आएगी हम आपको लिंक जो है प्रोवाइड करा देंगे, क्योंकि इस बार जो पेपर हो रहे हैं आपको पता है सिर्फ मात्र दो दिन का समय दे रहे हैं पेमेंट को भरने के लिए। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लास्ट तक बने रहे वीडियो पे पूरी जानकारी के लिए। तो दोस्तों दो दिन का समय रहेगा आपको पेमेंट भरने के लिए और दो ही दिन का समय रहेगा आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए, अर्थात आपको पाँचवें दिन पेपर, पाँच दिन पेपर रह जाएगा तभी आपको सूचना मिल जाएगी। तो आप कॉलेज से भी जाके अपने एडमिट कार्ड को ले सकते हैं। अगर आप वीडियो के माध्यम से भी देखना चाहें हम आपको बताएंगे कि आप अपना एडमिट कार्ड दोस्तों कैसे डाउनलोड कर पाएंगे। तो वीडियो पर लास्ट तक बने रहे और चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि मैं वीडियो बनाऊँ तो आपको पता चल जाए किस प्रकार से आपको अपने एडमिट कार्ड डाउनलोड करने हैं, ताकि किसी भी प्रकार से दोस्तों इस बार आप का पेपर ना छूटे, जबकि आप देख रहे हैं बहुत ही ज़्यादा परेशानी हो रही है इस बार पेपर को कराने में। तो दोस्तों जो एग्ज़ाम कराए जा रहे हैं वह सेमेस्टर वालों के जो एग्ज़ाम कराए जाएंगे वह जो है आपके मार्च में होने की संभावना है। जी हाँ दोस्तों, चौबीस फरवरी से लेके पाँच मार्च के बीच में आप लोगों का जो है डेट आ जाएगा और इसी, इसी दिन इसी के बीच में दोस्तों पाँच मार्च के बीच में ही आपकी जो परीक्षा है वह करा ली जाएगी। तो चौबीस फरवरी के बाद दोस्तों आप लोगों का जो परीक्षा होगा वह पाँच मार्च के बीच में कराया जाएगा। तो आईटीआई सेमेस्टर के जितने भी छात्र हैं वो ध्यान दे लें और इसी बीच में दोस्तों आपका पेमेंट जो है हो जाएगा, परीक्षा का पेमेंट, और इसी बीच में आपका जो है एडमिट कार्ड आ जाएगा। आप अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर लेना। किसी भी प्रकार से परेशानी हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताना, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना नई जानकारी के लिए, ताकि आपको पल पल की अपडेट जो है दोस्तों मिलती रहे। तो उसके बाद अब आगे चलते हैं, आईटीआई सेमेस्टर में बैक वालों की जो परीक्षा होगी उसके बारे में मैंने आपको बता दिया कि वह बहुत ही जल्द 24 फरवरी से लेकर 5 मार्च के बीच में कराई जाएगी। जैसे ही नोटिस आएगी हम आपको तुरंत वीडियो के माध्यम से बता देंगे कि बहुत ज़्यादा कमेंट आ रखे थे मेरे पास, सर सेमेस्टर वालों के बारे में एक वीडियो बनाइए, या सेमेस्टर वालों का एग्जाम कब होगा। तो दोस्तों आप लोगों का जो एग्जाम कराया जाएगा वह चौबीस जो है चौबीस फरवरी के बाद से लेकर पाँच मार्च के बीच में कराया जाएगा। और जो है परीक्षा की तैयारी बहुत तेज़ी से चल रही है दोस्तों, आप भी अपनी तैयारी तेज़ी से कर लीजिए। तो अब अगला एग्ज़ाम होता है कि काफ़ी सारे बच्चे कमेंट कर रहे हैं, सर क्या हम लोगों का भाई एग्ज़ाम जो है ऑफलाइन या ऑनलाइन कराया जाएगा? तो इसके बारे में हम आपको बता दें दोस्तों। तो आप लोगों का जो एग्ज़ाम होगा, जी हाँ, आप लोगों का जो प्रैक्टिकल का एग्ज़ाम होगा और ड्राइविंग का एग्ज़ाम होगा और आपका वर्कशॉप कैलकुलेशन और थ्योरी का जो एग्ज़ाम कराया जाएगा दोस्तों, वह सभी एग्ज़ाम जो है ऑफलाइन ही कराए जाएंगे। जी हाँ, जितने भी एग्ज़ाम है आप लोगों के ऑफलाइन कराए जाएंगे, आप परेशान ना होइए। और ऑफलाइन के साथ साथ आप लोगों की जो परीक्षा है वह सेल्फ सेंटर होगी या आप लोगों का कहीं एग्ज़ाम देने जाना होगा, इसके बारे में भी कोई सूचना नहीं आई। तो इसके बारे में जो सूचना आएगी हम आपको बता देंगे। वैसे तो आप लोगों का जो चांस है, आप लोगों की जो एक परीक्षा कराई जाएगी सेल्फ सेंटर ही कराई जाएगी। जी हाँ, अभी जब तक जो उम्मीद है आप लोगों की परीक्षा सेल्फ सेंटर कराई जाएगी। हालांकि कोविड नाइन्टीन के चलते आपको पता है परीक्षा जो है ज़्यादा बाहर नहीं कराई जा रही है। तो नई अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जैसे ही आएगी नई अपडेट हम आपको सूचित कर देंगे दोस्तों। फिर मिलेंगे हम आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।